नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? काफ़ी दिनों से ये डिमांड हो रही है, काफ़ी महीनों से ये डिमांड हो रही है, इनफैक्ट मुझे बोलना चाहिए Indian economy by Ramesh Singh upload कीजिए सर। चूँकि प्रीलिम्स का एग्जाम आने वाला है लगभग तीन चार महीनों के बाद, तो Indian Economy को समझने में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो ये जो ट्वेल्थ एडिशन है आपकी 2020-21 की Indian Economy Ramesh Singh के, इसको रेफरेंस मान, मान के मैं आपके साथ चलूंगा। लेकिन मैं आपको पहले बता देता हूँ, Ramesh Singh में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें स्किप करने की ज़रूरत है। तो जो कम इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उस पर उतना ज़्यादा ध्यान न देते हुए हम लोग तेज़ी से आगे बढ़ेंगे, और जो ज़्यादा चीज़ें हैं उनको मैं आपको ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। और एज यूजुअल मैं बहुत होलिस्टिक अप्रोच यहाँ पे लेके चलूंगा, लेकिन जिस प्रकार से मैंने आपको पॉलिटी की लक्ष्मीकांत समझाई थी उस प्रकार से चीज़ें मैं यहाँ से टेकअप नहीं करूंगा, क्योंकि पॉलिटी की लक्ष्मीकांत का एक एक शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन Ramesh Singh की इकोनॉमिक्स की किताब का या किसी भी और पब्लिशर के या ऑथर के इकोनॉमिक्स की किताब का एक एक शब्द इंपॉर्टेंट नहीं है। Indian Economy की जब बात होती है, इकोनॉमिक्स की जब बात होती है, यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से देखो, किसी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखो, तो जो करंट में इश्यूज चल रहे हैं, जो करंट में कंसेप्ट चल रहे हैं, वो ज़्यादा यूजफुल हो जाते हैं। इसीलिए मैं यहाँ पे आपसे एक बात और बोलूँगा कि मैं Indian Economy by Harshit Dwivedi करके मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है अपने चैनल पे। इस प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको ये वाली प्लेलिस्ट मिलेगी, Indian Economy by Harshit Dwivedi. मैं आपको बोलूंगा कि आप इस प्लेलिस्ट की सारी वीडियोस को देखो। जब जब भी मैं इस प्लेलिस्ट में एक वीडियो अपडेट करता हूं आप उसको देखो, क्योंकि जब भी मैं इस प्लेलिस्ट में वीडियोस को ऐड करता हूं, Economy से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट चीजें चल रही है करंट अफेयर्स में वो बताता हूं। जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने बजट को तीन भागों में कवर किया था, P one, P two, P three, crypto currency के ब्रांड की बात चल रही है, bad banks in budget 2021, Nirav Modi का एक्सट्रेडिशन, ठीक है, ब्लैक चेक कंपनीज कैसे काम करती हैं, ओपेक प्लस के सामने क्या इश्यूज चल रहे हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड्स में क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस प्रकार के जो बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज होते हैं Indian Economy के करंट अफेयर्स के, वो मैं Indian Economy by Harshit Dwivedi वाली इस प्लेलिस्ट में अपडेट करता हूं। तो मेक श्योर कि आप इस प्लेलिस्ट के साथ एसोसिएटेड रहें। ये सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, अगर ना दबाया हो तो जरूर दबा देना। प्लस एक और बात, Economy के बेसिक्स को समझने के लिए एनसीईआरटी हमारी बहुत मदद करती है। तो और इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटीज की बात की जाए तो इकोनॉमिक्स में एनसीईआरटी शुरू हो रही है नाइन्थ क्लास से, तो नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटीज मैंने बनाई है। आप मेरे ही चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके इन क्लासेस की एनसीईआरटीज भी देख सकते हैं। एक आपका प्रॉपर बेसिक, या फिर आप कह सकते हो कि जो आपका बेसिक कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएंगे। अगर आपके बेसिक कंसेप्ट आपको लगता है क्लियर है तो वेल एंड गुड, तब कोई बात ही नहीं है।
चैप्टर वन यहाँ पे मैं शुरू कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा होलिस्टिक अप्रोच के साथ मैं चलूंगा। जो मैंने पहले वीडियोस ऑलरेडी बना रखी हैं उनका रेफरेंस मैं आपको देता रहूंगा समय समय पे आने पे। एक बार मैंने जब इस प्लेलिस्ट को कंप्लीट कर दिया, आपको कहीं पे भी और जाके कुछ भी वीडियोस देखने की जरूरत नहीं है। Indian economy by Ramesh Singh twelfth edition करके मैं प्लेलिस्ट भी बना दूंगा, लेकिन याद रखिएगा सिर्फ Ramesh Singh का कंसेप्ट्स नहीं, मैं बाकी इंपॉर्टेंट किताबों के कंसेप्ट्स भी यहाँ पे इंक्लूड करूंगा जो मुझे ज़रूरी लगेंगे आपके एग्जाम्स के, आपके नॉलेज के पर्सपेक्टिव से। और केवल एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से मत सोचिएगा इस वीडियो को, अगर आप ज्ञान भी लेना चाहते हैं Economy की फील्ड में तो भी ये वीडियो आपको उतनी ही काम आएंगी। ठीक है, चैप्टर वन में ये टॉपिक्स हैं, defining economics, micro and macro, what is an economy, economic systems, Washington consensus, Beijing, Santiago, national income क्या होती है, revised methods, comparing GVA and GDP, fixed base to chain based method. अब देखिए यहाँ पे बहुत बेसिक तरीके समझाया जाएगा कि ग्रॉस वैल्यू एडेड और ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में क्या फर्क है। तो अब बहुत से कंसेप्ट्स आपके इस प्लेलिस्ट में धीरे-धीरे करके क्लियर होने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, लेकिन थोड़ा इतना आसान भी नहीं है, आपको अपना दिमाग प्रॉपर तरीके से खोल के रखना पड़ेगा। हो सकता है मैं कोई ट्रिकी चीज समझाऊं, ना समझ में आए, फिर से देखो, फिर से एनालिसिस करो, समझ में आएगी। लाइक का बटन जरूर दबाओ, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियोस को शेयर और सब्सक्राइब करो। मुझे इस प्रकार की वीडियोस को बनाने में, इस प्रकार के कंटेंट को तैयार करने में काफी समय लगता है। चूंकि होलिस्टिक कवरेज दे रहा हूं मैं, आपको कोई ब्रीफ पॉइंट्स या फिर सिंपल वन लाइनर्स नहीं दे रहा हूं, तो आप जितने ज्यादा लोगों के साथ शेयर करेंगे उतनी ज्यादा मदद मिलेगी। आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हो, चाहे NCERT 6 से लेकर 12 तक की polity, history, economy, geography, science जो भी हो मैंने आपके लिए कवर की है। लक्ष्मीकांत की पॉलिटी मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, स्पेक्ट्रम की मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट मैं कवर कर चुका हूँ, environment and ecology की बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस कवर्ड हैं ऑलरेडी प्लेलिस्ट में, आप जाके देख सकते हैं। NCERT 6 से 12th ज्योग्राफी कंप्लीट है, तो आप जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में देख सकते हो। कुछ वीडियोस बची हैं, समय आने पे कंप्लीट कर सकता हूँ। तो इतनी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, मुझे जब मौका मिलेगा मैं आपको जरूर जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे आपको इन लेक्चर्स की पीडीएफ मैं अवेलेबल करवा दूंगा। तो वन फर्स्ट चैप्टर के जब सारे लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएंगे तो इस पीडीएफ को भी मैं आपको अवेलेबल कर दूंगा। हालांकि मैं आपसे बोलूंगा कि पीडीएफ के चक्कर में मत रहो, ये जो किताब है ना 12th Edition की Ramesh Singh की, इसको जरूर खरीद लो, काम आएगी आपके। जो किताब को खरीदने का लिंक है, समय लगा तो वो भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अब अगर इकोनॉमिक्स की बेसिक डेफिनेशन देखी जाए, जो कि किताब के पहले ही इंट्रोडक्शन में दे रखी है, तो बताया गया कि economics is the study of how goods and services are produced, distributed and consumed. As the resources are always in short supply, the British economist Lionel, Lionel Robbins in 1935 described the discipline as a science of scarcity. मतलब इकोनॉमिक्स क्या है कि भाई कैसे गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस किया जाता है, कैसे वो बांटा जाता है लोगों के बीच में, कैसे लोग उनको कंज्यूम करते हैं। ठीक है, और खास बात दोस्तों ये है कि जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है और आबादी के साथ साथ एक और प्रॉब्लम हमारे सोसाइटी में इनइक्वालिटी, लोगों के पास ज्यादा पैसा है, कुछ लोगों के पास, कुछ लोगों के पास कम पैसा है। ऑब्वियसली बात है जिनके पास कम पैसा है वो बहुत सारी चीजें खरीद नहीं पाते हैं, तो चीजें केवल उनके लिए अवेलेबल रहती हैं जो खरीद सकते हैं।
तो सबके लिए अवेलेबल रहते नहीं, जो खरीद सकते हैं उनके लिए अवेलेबल है, जो नहीं खरीद सकते उनके लिए अवेलेबल नहीं है। तो रिसोर्सेज, चीज़ें, गुड्स हमेशा कम सप्लाई में रहते हैं, शॉर्ट सप्लाई में रहते हैं। और इसी शॉर्ट सप्लाई की वजह से ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट लियोनेल रॉबिन्स ने 1935 में क्या बोला कि जो इकोनॉमिक्स है ना, this is the science of scarcity, मतलब एक ऐसी साइंस जिसमें हमेशा कमी ही रहती है। इकोनॉमिक्स को एक डिस्मल साइंस भी बताया गया, ठीक है, एक डिप्रेसिंग और पुअर साइंस भी बताया गया। Dismal science, depressing science, poor science, मतलब गरीबों की साइंस, क्यों ऐसा बोला गया? थॉमस कार्लाइले करके एक स्कॉटिश हिस्टोरियन है, उन्होंने अपनी एक publication occasional discourse on the negro question, जो कि उन्होंने 1849 में पब्लिश की, उसमें यह लिखा था। अब आपको इन ऑथर्स को याद रखने की जरूरत नहीं है, इन ऑथर्स के रेफरेंसेस ये Ramesh Singh की किताब में दे रखे हैं, इट इज नॉट इंपॉर्टेंट, मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो आपको बता रहा हूं। स्कॉटिश हिस्टोरियन थॉमस कार्लाइले ने इसको पुअर साइंस क्यों बोला, इकोनॉमिक्स को पुअर साइंस क्यों बोला? इसलिए बोला क्योंकि देखिए 1849 की जो अमेरिकन सोसाइटी थी, वहां पे अमेरिका की सोसाइटी में इक्वलिटी नाम की चीज तो थी नहीं, तो जो वहां की ब्लैक पॉपुलेशन थी, जो वहां की नीग्रो रेस के लोग थे, उनको काफी दबाया जाता था। तो इन नीग्रो रेस के लोगों के लिए बेसिक फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं थी, वो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चीजें नहीं खरीद सकते थे। तो डिमांड और सप्लाई वाला जो नियम आता है ना इकोनॉमिक्स में, उसमें नीग्रोस को काउंट ही नहीं किया जाता था। फिर टी आर माल्थस और बहुत सारे और इकोनॉमिस्ट ने समय समय पे यह बात बताई है कि भाई ये कैसी साइंस है, ये कैसी इकोनॉमिक्स है जहां पे वल्नरेबल सेक्शंस को आप बिल्कुल कंसीडरेशन दे ही नहीं रहे हो, इसीलिए इसको पुअर साइंस बोला गया। फिर इसको एक और बात पे क्रिटिसाइज किया गया। देखिए ये इकोनॉमिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो जल्दी लोगों को समझ में नहीं आता है। आप में भी से बहुत सारे लोग हो जो कंप्लेन करते हो कि भाई समझ में नहीं आता है, ठीक है, ये रियली में एक टफ सब्जेक्ट है, it is not an easy subject. तो अगर आप ऐसा बोलते हो, कंप्लेन करते हो कि भाई हमको इकोनॉमिक्स नहीं समझ में आ रही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों के सामने आती है, ठीक है। तो चूंकि इसको समझना बहुत ज्यादा मुश्किल है, कॉमन पीपल के लिए इसको समझना बहुत ज्यादा मुश्किल है। सोचिए आप और हमारे जैसे लोगों ने तो कभी ना कभी सिविल सर्विसेज की तैयारी की है, तो हमें समझना मुश्किल हो जाता है, तो कॉमन इंसान को तो क्या ही समझ में आएगा। अभी कॉमन इंसान से पूछ दो जाके कि भाई जीडीपी और जीवी में क्या फर्क होता है, दिमाग घूम जाएगा, कहेगा पागल हो क्या, क्या बेकार की बातें कर रहे हो, ठीक है ना, काम करो, खाना पीना खाओ, आगे बढ़ो। तो इस तरीके की सोच है, तो इसको फेल्ड साइंस भी बोला जाता है। फेल्ड साइंस, अच्छा पुअर साइंस है, ठीक है, और इसके ऊपर क्रिटिसाइज क्या लगाया जा रहा है कि जल्दी समझ में नहीं आती है। एक और रीजन से इसको फेल्ड साइंस बोला जाता है। फेल्ड साइंस मतलब कि ये फेल हो चुकी है, ये सक्सेसफुल नहीं है। अब इसको आप फेल्ड साइंस क्यों बोलते हो? 2008 में यूएस सब प्राइम मॉर्टगेज क्राइसिस आई थी। यूएस सब प्राइम मॉर्टगेज क्राइसिस मैं आपको समझा चुका हूं। अगर आपको याद नहीं है कि मैंने ये सब प्राइम मॉर्टगेज क्राइसिस कब समझाई है, तो ये रहा उसका thumbnail, shadow banking and sub prime mortgage crisis 2007 से 2010 explain. Sub prime mortgage crisis मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, चाहे शैडो बैंकिंग मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। रेफरेंसेस मैं यहाँ पे आपको बहुत सारे देने वाला हूँ, चूंकि Economy रेफरेंसेस का ही सब्जेक्ट है, आपको बहुत ज्यादा इंटर रिलेट करके पढ़ना पड़ेगा।
तो जब ये क्राइसिस आई ना और पूरा इकोनॉमिक सिस्टम अमेरिका का कोलैप्स हो गया और उसके ग्लोबल इफेक्ट्स आए, पूरी दुनिया पे इसका इफेक्ट पड़ा, तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि ये जो इकोनॉमिक्स है ये एक फेल्ड साइंस है। फेल्ड साइंस क्यों है? क्योंकि भाई आपका इतना बड़ा सब्जेक्ट अगर आने वाले खतरे को ही आप नहीं पहचान पा रहे हो तो मतलब क्या है। लेकिन उसके बाद भी हम ये जानते हैं कि कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स हमारे लिए हमेशा इंपॉर्टेंट रही है। ये अलग बात है कि इकोनॉमिक किस प्रकार से काम करती है, इसको समझना हमारे लिए हमेशा एक चैलेंज रहा है, खासकर उन लोगों के लिए जिनका इकोनॉमिक्स में कोई भी बैकग्राउंड नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि जो लोग पढ़े लिखे हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, उनको इकोनॉमिक्स समझ में आती है। अब देखिए, जो इकोनॉमिक्स में अपनी ग्रेजुएशन कर रहा है या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा है उसको तो ऑब्वियस सी बात है कि इकोनॉमिक्स के बारे में थोड़ा बहुत ज्ञान होगा। बट एक नॉर्मल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट को, एमबीए ग्रेजुएट को, जो कि फाइनेंस में इकोनॉमिक्स नहीं कर रहा है, उसको हो सकता है कि इकोनॉमिक सिस्टम को समझने में थोड़ी प्रॉब्लम हो। ठीक है भाई, तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स समझना मुश्किल है, हमको ये समझ में आ गया। अब बात यह है कि इकोनॉमिक्स के समझने को दो चीजें, एक तो इकोनॉमिकल कंसेप्ट को आप समझो कि भाई ये जीवीए क्या होता है, जीएनपी क्या होता है, एनएनपी क्या होता है, इस प्रकार के टर्म्स को आप समझो। दूसरा, इन टर्म्स को समझ के इकोनॉमिक ग्राउंड लेवल पे कैसे काम करती है, ओवरऑल जो अलग-अलग टर्म्स आप पढ़ते हो इकोनॉमी में, उनका ग्राउंड लेवल पे एप्लीकेशन कैसे होता है, वो जो एप्लीकेटरी पार्ट होता है इकोनॉमिक्स का समझना, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो इन दोनों को जब आप समझोगे तब आप ओवरऑल ये समझ पाओगे कि किस प्रकार से इकोनॉमी काम करती है। अब देखें भाई कि इकोनॉमी की अगर बात की जाए तो इसमें एक और चीज इन्वॉल्व है, ह्यूमैनिटीज। ह्यूमैनिटीज में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आते हैं? अगर मैं आपसे पूछूं एक सिंपल भाषा में कि what are the subjects that are covered in humanities, तो भाई फिलोसफी की बात कर लीजिए, आर्ट एंड कल्चर की बात कर लीजिए, लॉ की बात कर लीजिए, लैंग्वेज की बात कर लीजिए, रिलीजन की बात कर लीजिए, आप एंथ्रोपोलॉजी की बात कर लीजिए, इस प्रकार के जब आप सब्जेक्ट्स को पढ़ते हो, ये किसके सब्जेक्ट्स हैं? ये ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स हैं। तो क्या ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स को और इकोनॉमी को, पढ़ाई को आप अलग कर सकते हो? बिल्कुल नहीं अलग कर सकते हो। ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स कहीं ना कहीं इकोनॉमी के साथ जुड़े हुए हैं। तो जब आप इकोनॉमी पढ़ोगे ना, तो आपको अपनी अप्रोच इंटरडिसिप्लिनरी रखनी पड़ेगी, क्योंकि जो ये इकोनॉमिक्स नाम का सब्जेक्ट है ये बहुत सारे सब्जेक्ट्स के अंदर एंट्री मारता है। क्यों एंट्री मारता है? क्योंकि सिंपल वे में अगर आप इकोनॉमिक एक्टिविटी को डिफाइन करना चाहो तो all activities where money is involve can be called economic activities. वो सारी एक्टिविटीज जहां पे पैसा इन्वॉल्व है उसको आप इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलोगे। तो जहां मनी किक्स इन, वेयर पैसा kicks in, then comes the economic motive. अब आप पैसा कहां कहां पे आप कर सकते हो? देखिए, आपको नौकरी लगी, आप नौकरी दे रहे हो, आप किसी चीज़ को खरीद रहे हो, शेयर्स की ट्रेडिंग कर रहे हो, कोई सामान खरीद रहे हो, कोई बिजनेस कर रहे हो, ये सब किसके पार्ट्स हैं? ये सब कहीं ना कहीं Economy के पार्ट है। क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें पैसे की खरीद फरोख्त, किसी भी सामान की अगर आप खरीद फरोख्त करते हो तो उसमें पैसा इन्वॉल्व होता है। समझ गया बात को? तो जहाँ पे भी पैसे का एंगल आ गया वहाँ पे Economy आ गई। लेकिन अब ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, इतनी सिंपल नहीं है कि जहाँ से पैसा आया वहाँ पे Economy आ गई। आप किसी रिलीजियस प्लेस पे गए प्रेयर करने के लिए, तो अब आप भगवान की जाके पूजा कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है ये इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है, ये बात तो हमको समझ में आ गई। लेकिन जब आप भगवान की पूजा करते वक्त आप मंदिर के बाहर निकले तो आपने देखा कि वहाँ कुछ भिखारी बैठे हैं, तो आपने भिखारी को 5 रुपए या 10 रुपए अपनी श्रद्धा के हिसाब से कंबल दे दी, आटा चावल दे दिया। तो अब यहाँ पे एक मॉनेटरी वैल्यू आ गई, क्योंकि उस भिखारी की, उस बेगर की आपने कुछ मदद करी। उस मंदिर में गए, आप बहुत पैसे वाले हो तो उस मंदिर के ट्रस्ट को आपने कुछ रिलीजियस डोनेशन कर दी। तो भाई बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस जाते हैं जब किसी कंट्री में तो धर्म के लोगों को, मंदिरों को थोड़ा बहुत पैसा दे देते हैं। आप एक बड़े बिजनेसमैन हो, आप बहुत मानते हो अपने भगवान को, आप अपने मंदिर में गए, किसी भी धर्म के भगवान हो, आप वहाँ पे गए, आपने 1 लाख रुपए चढ़ावा, 50,000 रुपए, 5,000 रुपए, 1,000 रुपए, अपनी अपनी काबिलियत के हिसाब से 10 रुपए आपने दे दिए, तो दिस इज रिलीजियस डोनेशन। अब पैसे का इन्वॉल्वमेंट आ गया, तो जब पैसे का इन्वॉल्वमेंट आ गया तो इकोनॉमिक एक्टिविटी हो गई। तो अगर हमसे ये पूछा जाए कि आप किसी एक जगह पे पूजा करने गए तो वो इकोनॉमिक एक्टिविटी है या नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है आप यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि जब आप पूजा कर रहे हो तो वो इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है, लेकिन जब आप उन गरीबों की मदद कर रहे हो, जब उस टेंपल ट्रस्ट को पैसा दान कर रहे हो, तब वहाँ पे इकोनॉमिक्स आ जाती है। तो बेसिकली यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज वो सारी एक्टिविटीज हैं जिसमें प्रेयर इन्वॉल्व नहीं है, क्योंकि प्रेयर में कोई पैसा नहीं है, आप अपने भगवान से अपने लिए कुछ मांग रहे हो, ठीक है ना, और आपके हिसाब से आपके भगवान वो बहुत ताकतवर है, भगवान के बारे में सबकी अपने थॉट्स हो सकते हैं। तो भगवान के साथ तो आपने कोई भी पैसे का लेन देन नहीं किया। हाँ, ये अलग बात है कि आपने अंदर से माना कि मुझे खूब दौलत मिल जाए, खूब पैसा मिल जाए, ये सब मिल जाए, ये सब तो ठीक है, आपने मांगा, लेकिन कहीं ना कहीं भगवान के साथ आपने पैसे की कोई डीलिंग नहीं की। पैसे की डीलिंग आपने भिखारियों के साथ करी या टेंपल ट्रस्ट के साथ करी। तो जहाँ पैसे की डीलिंग हुई वहाँ पे Economy आई। उसके अलावा पूजा करी, वहाँ पे बैठ के भजन कीर्तन किया, these things are not included in economic activity. तो आप समझ गए कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज को कैसे सेग्रीगेट करना है, ठीक है ना। इसीलिए इकोनॉमिक्स को डिफाइन करना आज तक बहुत मुश्किल है, और केवल इकोनॉमिक्स को नहीं, किसी भी डिसिप्लिन को डिफाइन करना आज तक बहुत मुश्किल रहा है। इसीलिए यहाँ पे आपका Ramesh Singh में दो डेफिनेशंस दे रखी हैं। एक डेफिनेशन है economics is the study of how societies use scarce resources to produce valuable commodities and distribute them among different people. मतलब इकोनॉमिक्स इस बात की पढ़ाई है कि कैसे जो हमारी सोसाइटी है, हमारा समाज है, वो स्कार्स रिसोर्सेज यानी कम अवेलेबल रिसोर्सेज को इस्तेमाल करके कुछ काम की चीज़ें, वैल्यूएबल कमोडिटीज को पैदा करते हैं और फिर उन कमोडिटीज को अलग-अलग लोगों में बांट देते हैं उनकी औकात के हिसाब से। फिर एक और डेफिनेशन दे रखी है, ये पहली वाली डेफिनेशन थी। दूसरी डेफिनेशन है economies study how individuals, firms, governments and other organizations within our society make choices and how these choices determine a society use of its resources. मतलब इकोनॉमिक्स इस बात की पढ़ाई करती है कैसे इंडिविजुअल्स, फर्म्स, गवर्नमेंट्स और दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस हमारी सोसाइटी में चॉइसेस लेते हैं और इन चॉइसेस के हिसाब से उस सोसाइटी में जो भी रिसोर्सेज हैं उनका प्रयोग किया जाता है। तो कुल मिला के इकोनॉमिक्स है क्या कि कैसे एक समाज अपने लिमिटेड और स्कार्स रिसोर्सेज को, कम अवेलेबल रिसोर्सेज को यूज करता है। ठीक है ना भाई। तो आप कह सकते हो कि basically how a society, how a समाज, कैसे एक समाज अपने थोड़े बहुत रिसोर्सेज को इस्तेमाल करके लोगों के पास यूजफुल चीजें पहुंचाता है, इस बात की पढ़ाई को ही आप इकोनॉमिक्स बोलते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं दो प्रकार के इकोनॉमिक्स की, एक है Micro इकोनॉमिक्स, एक है Macro इकोनॉमिक्स। अगर तो अब तक आपने मेरी NCERT क्लास 11 की इकोनॉमिक की किताब देख रखी है, पढ़ रखी है, तो वहां पे आपको Micro इकोनॉमिक्स और Macro इकोनॉमिक्स क्या होता है ये मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ। ठीक है, नहीं पढ़ी है तो आप क्लास 11 की एनसीईआरटी एक बार देख लो। एनसीईआरटी बार बार देखने के लिए से बोलता हूँ, बेस स्ट्रांग करती है वो। इकोनॉमिक्स में तो खासा कर एनसीईआरटी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हिस्ट्री में और पॉलिटी की एनसीईआरटी एक बार को आप छोड़ दो, खासकर पॉलिटी को छोड़ दो तो एक बार को चल जाता है, हिस्ट्री की तो फिर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इकोनॉमिक्स का बेस बहुत ज़रूरी होना चाहिए। अगर आपका बेस सही नहीं है, बड़ी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। अब बात करते हैं कि ये Micro और Macro इकोनॉमिक्स निकले कहाँ से। ग्रेट डिप्रेशन आया यूएसए में 1930s में। ये समय था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बीच का। यूएस की Economy की हालात बहुत खराब हो गए और ये जो प्रॉब्लम हुई थी यूएसए में, इसको मैंने हिस्ट्री के एनसीईआरटीज में कवर किया है। ठीक है ना। उस समय पे यूएसए जर्मनी की मदद कर रहा था, चूंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी तबाह हो गया था, तो जर्मनी को फिर से उठाने में यूएसए मदद कर रहा था, लेकिन यूएसए में खुद ही ग्रेट डिप्रेशन आ गया। अब जब यूएसए में ग्रेट डिप्रेशन आ गया, उसके बाद जब इकोनॉमिक्स की स्टडी को थोड़ा इवॉल्व किया गया, तो यहाँ पे इकोनॉमिक्स की दो ब्रांचेस निकली, एक निकली Macro इकोनॉमिक्स, एक निकली Micro इकोनॉमिक्स। आप बोलोगे कि Macro इकोनॉमिक्स के फादर कौन थे? जॉन मेनर्ड केन्स। इनका नाम मैं यहां लिखूंगा, John Maynard, M A Y N A R D Keynes. Keynesian economics सुना है ना, इन्हीं की दी हुई है। तो जॉन मेनर्ड केन्स ने बताया किसके बारे में? Macro इकोनॉमिक्स के बारे में। इसलिए इनको बोला जाता है father of macro economics. John Maynard Keynes को फादर ऑफ Macro इकोनॉमिक्स क्यों बोला जाता है? क्योंकि इनकी एक पब्लिकेशन आई थी, the general theory of employment interest and money, 1936 में आया था general theory of employment interest and money. किसने पब्लिश किया था इसको? जॉन मेनर्ड केन्स ने। ठीक है, अब यहां पे बात की जाए कि Micro इकोनॉमिक्स और Micro इकोनॉमिक्स में फर्क क्या है।
अगर आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स समझना है तो आप समझो, मान लो एक समय के लिए कि मैक्रो इकोनॉमिक्स मैक्रो यानी बड़े स्केल पे काम कर रहा है, तो अगर जंगल है मैक्रो इकोनॉमिक्स तो माइक्रो इकोनॉमिक्स पेड़ है, क्योंकि आपको पता है कि एक जंगल में बहुत सारे पेड़ होते हैं। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स जब आप बड़े स्केल पे चीज़ को स्टडी कर रहे हो और माइक्रो इकोनॉमिक्स जब आप छोटे स्केल पे चीज़ों को टेकअप कर रहे हो। जैसे कि एक ऑर्गेनाइजेशन में जो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है वो ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की फंक्शनिंग को देखता है और उस ऑर्गेनाइजेशन के किसी एक छोटे से रीजनल ऑफिस के किसी एक डिपार्टमेंट में एक एम्प्लॉय कैसे काम कर रहा है, अगर आप इस लेवल को देखोगे तो हो जाएगा माइक्रो। तो ये फर्क है माइक्रो और मैक्रो में। मैक्रो बड़े लेवल पे काम करता है, माइक्रो छोटे लेवल पे काम करता है। इसीलिए माइक्रो और मैक्रो ये ग्रीक वर्ड्स हैं। माइक्रो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है स्मॉल, मैक्रो भी एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है बिग। और जब आप माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात करते हो तो आप एक बॉटम अप अप्रोच लेते हो Economy को एनालाइज करने के लिए। जब आप मैक्रो Economy की बात करते हो तो आप एक टॉप डाउन अप्रोच लेते हो, ठीक है भाई। तो मैक्रो Economy में आप ऊपर बैठ के ओवरऑल Economy को समझने की कोशिश कर रहे हो, तो आप ऊपर बैठ के ओवरऑल Economy को समझोगे तो आपकी जो अप्रोच है वो ऊपर से शुरू होकर नीचे की तरफ आएगी। माइक्रो Economy में आप छोटी-छोटी चीजों को देख रहे हो, तो छोटी-छोटी चीजों को देख रहे हो तो आप ग्राउंड लेवल पे पहले चीजों को स्टडी कर रहे हो और फिर टॉप के लेवल पे जा रहे हो। तो top to up, sorry down to up, bottom up approach आती है आपकी माइक्रो इकोनॉमिक्स में, जो कि पहले आप ग्राउंड लेवल पे माइन्यूट चीजें कैसे काम कर रही हैं इन पे दिमाग लगा रहे हो। इसीलिए बोला जाता है micro economics take a bottom up approach, whereas macro economics takes a top down approach. ठीक है, ऊपर से नीचे आता है मैक्रो, चूंकि आप बड़े स्केल पे चीजों को देख रहे हो, माइक्रो में नीचे से ऊपर जाते हो चूंकि आप छोटे लेवल से चीजों को देख रहे हो। एग्जाम्पल देखिए, while micro tries to understand the choices which consumers make and income they earn, macro tries to understand the dynamics of inflation and growth. तो माइक्रो Economy क्या देखती है कि भाई जो कंज्यूमर्स है वो इंडिविजुअल लेवल पे अलग-अलग फील्ड्स में कौन सी चीज़ खरीद रहे हैं, वो ये चीज़ क्यों खरीद रहे हैं, लोकल लेवल पे इस चीज़ का क्या प्रोडक्शन हुआ, इसके दाम बढ़े, इस कमोडिटी के घटे, तो ये तो माइक्रो लेवल की बात हो रही है। और ओवरऑल जब पूरी जीडीपी का आप इन्फ्लेशन देखने लगे, पूरी जीडीपी के आप ग्रोथ स्टैटिस्टिक्स देखने लगे, तो वो हो गई एक मैक्रो अप्रोच। दोनों देखने में अलग-अलग हैं लेकिन दोनों एक दूसरे के साथ बहुत इंटरडिपेंडेंट हैं और एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती हैं और बहुत सारी चीज़ों में ओवरलैपिंग और कॉन्ट्राडिक्टरी इश्यूज भी यहाँ पे निकल आते हैं। अगर आप मैक्रो इफेक्ट की बात करो तो मैक्रो इफेक्ट में rise in inflation is a macro effect. Rise in inflation मतलब कि Economy में रॉ मटेरियल्स की कॉस्ट बढ़ रही है। अभी किसी एक रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ रही है उसको आप देखोगे तो वो माइक्रो का पार्ट हो जाएगा। ओवरऑल पूरा ही रॉ मटेरियल्स की कॉस्ट में इन्फ्लेशन आ रहा है, पूरी Economy में ही दाम बढ़ रहे हैं चीजों के, तो उसको आप मैक्रो लेवल पे देख रहे हो। तो इन्फ्लेशन को देखना, खासकर ये जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स देखते हो, ये किसके पैरामीटर्स हैं? मैक्रो इकोनॉमिक्स के पैरामीटर्स हैं, जो कि ये पूरी Economy को देखते हैं। तो I hope आपको मैक्रो और माइक्रो के बीच के फर्क को थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। ओके, अब जब इनकी पढ़ाई होती है थोड़ी प्रॉब्लम्स आती है। प्रॉब्लम क्या क्या आती है, जब आप माइक्रो चीज़ें पे देखते हो, माइक्रो लेवल पे आप कुछ थ्योरीज डेवलप कर पाते हो, ठीक है, जैसे कि डिमांड और सप्लाई की थ्योरी। हम आपने माइक्रो लेवल पे देख के डिमांड और सप्लाई की थ्योरी को डिवाइस किया, तो आपने देखा कि भाई प्याज है तो प्याज की सप्लाई अगर कम हो गई तो प्याज के दाम बढ़ जाएंगे। तो प्याज पहले 100 किलो था मार्केट में तो दाम चल रहे थे पचास रुपए प्रति केजी, एकदम से प्याज घट के बीस किलो बचा मार्केट में तो हो सकता है प्याज के दाम अस्सी रुपए प्रति केजी हो जाए। तो ये माइक्रो लेवल पे आपने एक थ्योरी डेवलप की, डिमांड और सप्लाई की थ्योरी, ठीक है। तो थ्योरीज के बेसिस पे माइक्रो लेवल पे बात कर सकते हो, लेकिन जब आप मैक्रो लेवल पे आते हो तो मैक्रो लेवल में नीचे की तरफ इतने सारे फैक्टर्स काम करते हैं कि आप थ्योरी डिवाइस ही नहीं कर सकते। इतने सारे सेक्टर्स, उन सेक्टर्स में अलग-अलग फैक्टर्स, एक थ्योरी डिवाइस कर पाना बहुत मुश्किल है। इसलिए मैक्रो लेवल पे ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे काम होता है, मैक्रो लेवल पे एनालिटिक्स के बेसिस पे काम होता है, और वो एनालिटिक्स बहुत हैफेजर्ड तरीके से बदलती हैं। इसीलिए जब ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे चीजें करी जाती हैं तो उसको बोला जाता है एम्पिरिकल एनालिसिस। तो जो मैक्रो इकोनॉमिक्स होती है वो एम्पिरिकल इकोनॉमिक्स पे काम करती है, ये याद रखिएगा। और जब चीजें ऑब्जर्वेशन पे इन्वॉल्व होती हैं, एम्पिरिकल एनालिसिस पे इन्वॉल्व होती हैं, जहां पे आप ऑब्जर्व करके थ्योरी में बात नहीं करो, क्योंकि थ्योरी में रिटर्न थ्योरीज होती हैं, लेकिन ऑब्जर्वेशन में रिटर्न होती हैं चीजें, बट उसके पीछे जो स्टैटिस्टिक्स है ना, उन स्टैटिस्टिक्स को अलग-अलग प्रकार से एनालाइज किया जा सकता है, इंटरप्रेट किया जा सकता है। तो एम्पिरिकल एनालिसिस में होता क्या है कि जब आप चीजों को ऑब्जर्व करते हो तो ऑब्जर्वेशन अलग-अलग इंडिविजुअल्स के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है, और इसीलिए एम्पिरिकल एनालिसिस में अलग-अलग थॉट प्रोसेस निकल आए हैं। तो आप देखिए न्यू कीनेशियन इकोनॉमिक्स आ गई है, न्यू क्लासिकल थ्योरीज आ गई हैं। वहीं पे अगर आप माइक्रो लेवल पे चले जाओ तो जो डिमांड और सप्लाई की जो थ्योरी है उसको ज्यादा लोग निगेट करते नजर नहीं आएंगे। लेकिन मैक्रो लेवल पे जो थ्योरीज एग्जिस्ट करती हैं, थ्योरी तो है ही नहीं मैक्रो लेवल पे, मैक्रो लेवल पे एम्पेरिकल एनालिसिस है। तो इन एम्पेरिकल एनालिसिस के अगेंस्ट आपको बहुत सारे कॉन्ट्राडिक्टरी पॉइंट्स मिल जाएंगे। इसलिए आपको देखेगा कि मैक्रो इकोनॉमिक्स में बहुत अलग-अलग स्कूल्स एग्जिस्ट करते हैं। न्यू कीनेशियन स्कूल है, न्यू क्लासिकल स्कूल है। हालांकि डिवीजन्स कम हो रहे हैं, बट मैक्रो लेवल पे जो भी इकोनॉमिक्स की पढ़ाई होती है उसमें काफी डिवीजन्स हैं। माइक्रो लेवल की इकोनॉमिक्स की पढ़ाई पे उतने डिवीजन नहीं है। इस मैक्रो और माइक्रो के अलावा एक और फील्ड यहाँ एग्जिस्ट करता है जिसको बोला जाता है econometrics. Econometrics is the third core area of economics, micro और मैक्रो के अलावा काम करता है। सिंपल बात है, इकोनोमेट्रिक्स नंबर और मैट्रिक्स की बात हो रही है, यानी स्टैटिस्टिकल मॉडल्स और मैथमेटिकल मॉडल्स को इस्तेमाल करके जब आप इकोनॉमिक्स की स्टडी करते हो then that becomes econometrics.
यहाँ पे सोफिस्टिकेटेड एनालिसिस होती है Micro और Macro के सब फील्ड्स की। इकोनोमेट्रिक्स में बहुत हाई लेवल की बातें होती हैं, मतलब आपने इकोनॉमिक्स को अलग-अलग फील्ड्स में सेग्रीगेट कर दिया, अलग-अलग फील्ड्स के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को उठाया, उनके मैथमेटिकल और स्टैटिस्टिकल डाटा को एनालाइज किया और अपने ऑब्जर्वेशंस दिए। इकोनोमेट्रिक्स बहुत हाई लेवल पे काम करता है, हमको उसमें घुसने की जरूरत नहीं है। जो लोग इकोनॉमिक्स में पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं वो इसमें महारत हासिल करते हैं, हमें इसमें महारत हासिल करने की जरूरत है भी नहीं। हमारे लिए जितना जरूरी है उतना मैं आपको बता रहा हूँ। अब बात करते हैं व्हाट इज एन Economy. तो Economy क्या है? Economy is economics in action. Economics action मतलब बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज हो रही हैं, तो बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज कंसोलिडेट तरीके से हो रही हैं, जहां पे हो रही हैं उसको आपने बोल दिया Economy. तो ये क्या है? It is a still frame picture of economic activities. मतलब कि एक आपने मान लीजिए स्टिल फ्रेम, जैसे आपके घर में फ्रेम होता है ना, इसमें फोटो लगी हुई होती है, तो उस फ्रेम के अंदर आप मान लीजिए कि जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है वो आपको नजर आ रही है, तो वो फ्रेम हो गया आपका Economy. हर कंट्री की एक Economy होती है, हर कंपनी की, हर एक फैमिली की अपनी Economy होती है। तो एक फैमिली के घर में बेटा कमाता है, बेटी कमाती है, माँ बाप कमाते हैं, ओवरऑल कितना पैसा आया, उन्होंने कितना पैसा खत्म किया, उनके अपने खर्चे, अपने एक्सपेंडिचर, अपना रेवेन्यू सोर्सेस, वो भी एक प्रकार की Economy हो गई। छोटे लेवल की बात होगी, कंपनी थोड़ा बड़ा लेवल, कंट्री बहुत बड़ा लेवल। इसलिए आप बात करोगे US economy, Indian economy, Japanese economy, ये सब साफ-साफ आता रहता है। तो अब यहाँ पे Economy की स्टडी के जो प्रिंसिपल्स और थ्योरीज हैं वो तो पूरी दुनिया में सेम है, लेकिन सबके सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अलग-अलग हैं। लोगों की, कंट्रीज की Economy के जो ट्रेंड्स हैं वो अलग-अलग हैं। तो जो जापानीज Economy का जो ट्रेंड है वो Indian Economy से अलग होगा, चाइनीज Economy का जो ट्रेंड है वो यूएस Economy से अलग होगा। क्यों? क्योंकि वहां पे सोशल फैक्टर्स अलग है, वहां के इकोनॉमिक फैक्टर्स अलग हैं, उन कंट्रीज के पास अलग अमाउंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज हैं। तो आप कह सकते हो क्या कि सऊदी अरेबिया की Economy में जो फैक्टर्स काम करते हैं वो इंडिया में भी काम करते हैं? नहीं, सऊदी अरेबिया की Economy बहुत हद तक ऑयल पे बेस्ड है, ठीक है ना भाई। तो कहीं ना कहीं अगर कोरोना का पेंडेमिक आया है और ऑयल की डिमांड कम हो गई तो सऊदी की Economy को नुकसान होगा, जितने भी ऑयल प्रोड्यूसर्स हैं उनकी Economy को नुकसान होगा, क्योंकि उनकी Economy उस हद तक तेल पे डिपेंडेंट है। हमें नुकसान कब होगा कि दुनिया भर में जब तेल की डिमांड बढ़ जाएगी, दाम बढ़ जाएंगे, तो इंडिया को उस प्रकार से नुकसान होगा। तो फैक्टर्स अलग हो गए। इस पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिए। तो एक Economy कैसे काम कर रही है, कितना एफिशिएंटली, कितना नॉन एफिशिएंटली, इसको देखने की जो थ्योरीज और प्रिंसिपल्स होते हैं वो कांस्टेंट रहते हैं, लेकिन अलग-अलग इकोनॉमीज अलग-अलग हिसाब से काम करती हैं। फिर बात करते हैं भाई sectors and types of economies. अभी sectors and types of economies मैं यहाँ पे भी आपको समझाऊंगा। ऑलरेडी मैं इसको यहाँ पे समझा चुका हूँ एनसीईआरटी सीबीएसई क्लास नाइन्थ की इकोनॉमिक्स की किताब में प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी sectors क्या होते हैं। इसके साथ साथ एक वीडियो और देखिए, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी और क्विनरी। आप quaternarysector मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ, या quinarysector मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ, या फिर sectors of Economy मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको एक पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी। ऑलरेडी बावन हजार लोग अब तक इस वीडियो को देख चुके हैं। तो वहां पे मैंने आपको समझा रखा है कि प्राइमरी सेक्टर क्या होता है, सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है, टर्शरी, क्विनरी, क्वाटरनरी सेक्टर क्या होता है। हालांकि यहां पे भी समझाऊंगा। अब बात करते हैं प्राइमरी सेक्टर की। प्राइमरी सेक्टर मतलब वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज जहां पे आप नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर रहे हो। तो माइनिंग करके, जमीन खोद के कोला बाहर निकाल रहे हो, this is a primary activity, क्योंकि आप नेचुरल रिसोर्स को बाहर निकाल रहे हो। आप एग्रीकल्चर करके धान उगा रहे हो, ठीक है ना, तो आप एग्रीकल्चर क्या है, this is basically a primary activity. Oil exploration primary activity, तो माइनिंग हो गया, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी हो गया, ऑयल एक्सप्लोरेशन हो गया, ये प्राइमरी सेक्टर में आता है। अब आप बोलोगे कि भाई ऑयल एक्सप्लोरेशन तो बहुत ज़्यादा पैसे वाला काम है, तो प्राइमरी सेक्टर का हमारी Economy में इतना कम परसेंटेज क्यों है? देखिए एग्रीकल्चर का हमारी Economy में कम परसेंटेज है। एक्चुअली में हमारे देश में जो इंडस्ट्रियल सेक्टर होता है ना, उसके फ्यूल की तरह काम करता है oil. Oil extraction, oil exploration, ठीक है, खासकर जो ऑयल एक्सप्लोरेशन वाला पार्ट है, this forms the part of primary sector. तो आप लकड़ी काट रहे हो तो आप नेचुरल रिसोर्स इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है, उसी तरीके से आप ऑयल खोद के बाहर निकाल रहे हो, एक्सट्रैक्ट कर रहे हो, ढूंढ रहे हो, तो आप ऑयल नेचुरल रिसोर्स का इस्तेमाल कर रहे हो, मतलब प्राइमरी सेक्टर में आ जाएगा। तो माइनिंग करना, कोल निकालना, तेल निकालना, एग्रीकल्चर एक्टिविटी करना, ये सब आते हैं आपके प्राइमरी सेक्टर में, ठीक है भाई। आप किसी देश को एग्रेरियन Economy कब बोला जाता है? जब उस देश की आधी नेशनल इनकम, और बता फिर से बोलता हूं, जब उस देश की आधी नेशनल इनकम और उस देश का आधा लाइवलीहुड एग्रीकल्चर से आए तो उसको आप बोलोगे एग्रेरियन Economy, क्योंकि उस देश की आधी नेशनल इनकम एग्रीकल्चर से आ रही है। नेशनल इनकम क्या है ये मैं आगे बताऊंगा, धीरे धीरे करके सारे कंसेप्ट सामने आएंगे, थोड़ा आप पेशेंस रखिए। फिर आते हैं नेक्स्ट पे, secondary sector. What is secondary sector? Secondary sector, it contains all economic activities under which raw materials extracted out of primary sector are processed, also called industrial sector. जो भी आपने रिसोर्सेस को पैदा किया प्राइमरी सेक्टर के थ्रू, उन रिसोर्सेस को एज इनपुट आप जिस सेक्टर में इंट्रोड्यूस करोगे उसको बोला जाएगा सेकेंडरी सेक्टर। तो अब आपने कोयला निकाला, लेकिन वो कोयला क्या रखे रहोगे अपने सर पे? ऑब्वियस सी बात है नहीं। उस कोयले को किसी थर्मल पावर प्लांट में जला के आप बिजली पैदा करोगे। तो क्या है ये, वो जो बिजली पैदा करने वाला प्रोसेस है ना, वो आ गया आपका सेकेंडरी सेक्टर में, ठीक है। तो वो इकोनॉमिक एक्टिविटी जहां पे आपने एक चीज को पैदा किया और पैदा करने के बाद उस चीज को प्रोसेस किया, तो ये जो प्रोसेसिंग हो जाती है ना, इसको इंडस्ट्रियल सेक्टर कहते हैं, या फिर आप इसको सेकेंडरी सेक्टर भी कहते हैं। इनफैक्ट इंडस्ट्रियल सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर दोनों इंटरचेंजेबली यूज किए जाते हैं।
ठीक है, फिर क्या बोला जाए, one of its sub sectors, secondary sector में ही आपका इंक्लूड है मैन्युफैक्चरिंग। ठीक है ना भाई, मैन्युफैक्चरिंग तो हमारे यहाँ पे भाई जो बड़े-बड़े स्टील पावर प्लांट्स हैं, मैन्युफैक्चरिंग है, इंडस्ट्रियल सेक्टर भी बोल सकते हो। कोई भी चीज़ मैन्युफैक्चर हो रही है, आप कपड़ा बना रहे हो तो किसका पार्ट है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का काम हो गया। Western developed economies manufacturing sector में बहुत बड़े समय से आगे रही हैं। चाइना आज की डेट में मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रियल सेक्टर में बहुत आगे रहा है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में और इंडस्ट्रियल सेक्टर में बहुत सारी ओवरलैपिंग भी है, लेकिन ये दोनों सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट है। और जिस देश की आधी नेशनल इनकम से ज्यादा, आधे एम्प्लॉयमेंट से ज्यादा सेकेंडरी सेक्टर से आता है, उसको बोला जाता है इंडस्ट्रियल Economy. चाइना बहुत जल्दी इंडस्ट्रियल Economy बना, इसीलिए आज की डेट में चाइना की Economy इतनी बड़ी हो गई कि वो यूएस तक को टक्कर देती है। ठीक है, तो ये हो गया सेकेंडरी सेक्टर। याद रखिएगा, मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रियल एक्टिविटी ये दोनों सेकेंडरी सेक्टर में आती है। फिर बात करते हैं टर्शरी सेक्टर की। Tertiary sector, all economic activities where services are produced falls in this sector. जहां पे कोई सर्विस, किसी प्रकार की सेवा दी जा रही हो, एजुकेशन हो गया, हेल्थ केयर हो गया, बैंकिंग हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, ये सर्विस है, ये सर्विस दी जा रही है। तो ऑब्वियस ही बात है, economic activities where services are produced falls in this sector. मतलब कि एजुकेशन, हेल्थ केयर, बैंकिंग। अभी आप किसी बैंक में गए, एसबीआई बैंक पर, एसबीआई बैंक में आपने जाके बोला साहब मुझे एक अकाउंट खुलवाना है, या मुझे इंटरनेट बैंकिंग का सुविधा चाहिए, या मुझे एक डेबिट कार्ड चाहिए, क्रेडिट कार्ड चाहिए, तो वो बैंक आपको कुछ ना कुछ सेवा प्रदान कर रही है, तो क्या हो गया, सर्विस सेक्टर हो गया। समझ गए आप? प्रीपेड मोबाइल सिम लिया आपने एयरटेल का, उसके थ्रू आप इंटरनेट यूज कर रहे हो, तो ये जो टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर है किसका पार्ट है, टर्शरी सेक्टर का पार्ट है। और जिस देश की आधी नेशनल इनकम ये टर्शरी सेक्टर प्रोवाइड करता है या सर्विस सेक्टर प्रोवाइड करता है, आधा लाइवलीहुड सर्विस सेक्टर प्रोवाइड करता है, उसको सर्विस Economy बोला जाता है। फिर आते हैं दो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स पे, जिसको आप बोलते हो क्वाटरनरी सेक्टर और क्विनरी सेक्टर। ठीक है भाई, बाद में देखिए शुरुआत में प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी था, लेकिन क्वाटरनरी और क्विनरी सेक्टर इतने अलग प्रकार से काम करते हैं कि इनको अलग प्रकार से सेग्रीगेट किया गया है। ठीक है, इनफैक्ट आप कह सकते हो कि टर्शरी सेक्टर के दो सब पार्ट्स हैं, क्वाटरनरी और क्विनरी। तो कुछ लोग इनको अलग बताते हैं, but in fact this quaternary quinary sector is a sub part of tertiary sector. अब देखते हैं भाई इसमें क्या है। Quaternary sector, it is known as knowledge sector, activities related to education, research and development come under it. तो कल की डेट में आप इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के पेपर में बैठे, आपने इसरो क्वालिफाई कर लिया, इसरो ज्वाइन कर लिया, और फिर अगले मंगलयान में आप अपना इनपुट दे रहे हो, इसरो में रह के काम कर रहे हो। आपने defence research and development organisation join किया, आप बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे, आईआईटी कानपुर से पास आउट हुए, फिर आपने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस से अपनी एरोस्पेस इंजीनियरिंग की और कल आपको नासा ने बुला लिया, तो आप नासा में जाके स्पेस एक्सप्लोरेशन में काम कर रहे हो। आप कौन से सेक्टर में काम कर रहे हो? ज्ञान के सेक्टर में काम कर रहे हो। ये हो गया क्वाटरनरी सेक्टर।
तो एजुकेशन, रिसर्च, डेवलपमेंट, ये सब क्वाटरनरी सेक्टर में आता है। एक एग्जाम होता है इंडिया में ग्रेजुएट रिकॉर्ड एग्जामिनेशन, जीआरई। जीआरई के बाद जिन कॉलेजेस में आप फॉरेन में जाके पढ़ाई करते हो वहां पे आप रिसर्च करते हो, क्वाटरनरी सेक्टर का पार्ट है। तो human resources, this sector plays the most important part in defining the quality of human resource in economy है। यानी कि जितना ज्यादा आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काम करोगे उतना ही ज्यादा एक देश के इनोवेशन बढ़ेगा, एक देश की एफिशिएंसी बढ़ेगी। तो ऑब्वियसली बात है quaternary sector is very important for the economy of a particular country. India में हमेशा एक बात पॉइंट आउट की जाती है कि हम लोग साइंस एंड टेक पे ज़्यादा पैसा खत्म नहीं करते, हमारे पास उतने पैसे नहीं है। एक्चुअली में साइंस एंड टेक पे ज़्यादा पैसा खत्म करेंगे तो हम अपने इस रिसर्च एंड डेवलपमेंट के कल्चर को, कहने का मतलब क्वाटरनरी सेक्टर को डेवलप करेंगे। और जब हम क्वाटरनरी सेक्टर को डेवलप करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हमारे रिसोर्सेज बढ़ेंगे, हमारी इकोनॉमी का पोटेंशियल बढ़ेगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी। फाइनली बात करते हैं किसकी, क्विनरी सेक्टर की। क्विनरी सेक्टर भाई वो सेक्टर है जिसमें आप सब लोग जाने को अपना खून जला रहे हो। ये वो सेक्टर है जहां पे टॉप डिसीजन मेकर्स आते हैं। तो भाई सर्जे ब्रिन और लैरी पेज गूगल के सीईओ, टेस्ला के फाउंडर एलॉन मस्क, अमेजोन के जेफ बेजोस, बिल गेट्स, ये कौन से सेक्टर में आते हैं? क्विनरी सेक्टर में आते हैं, क्योंकि ये टॉप लेवल डिसीजन मेकर्स हैं इन कंपनीज के। इंडिया में मुकेश अंबानी की बात कर लो आप, गौतम अडानी की बात कर लो, अजीम प्रेम जी विप्रो की बात कर लो, ठीक है, ये कौन से सेक्टर में आते हैं? They come in the quinary sector. ये टॉप लेवल के डिसीजन मेकर्स हैं। न केवल प्राइवेट में, सरकारी में भी जो टॉप लेवल के पॉलिसी मेकर्स होते हैं, जो टॉप लेवल के डिसीजन मेकर्स होते हैं, इनको भी क्विनरी सेक्टर में काउंट किया जाता है। और सरकार के टॉप लेवल के डिसीजन मेकर्स के साथ इनकी जो ब्यूरोक्रेसी होती है ना, वो भी भाई आपकी क्विनरी सेक्टर में काउंट की जाती है। तो कल की डेट में आप आईएएस बनते हो या आईपीएस आईआरएस बनते हो और काफी साल की सर्विस के बाद आप सचिवालय में जाके काम कर रहे हो, फाइनेंस मिनिस्टर के अंदर, होम मिनिस्टर के अंदर, टॉप लेवल की पोस्ट पे सेक्रेटरी सेक्रेटरी बन गए हो, you will also be a part of quinary sector. हमारे जितने भी मिनिस्टर्स हैं जो पॉलिसी बनाते हैं, सरकार हमारी जो पॉलिसी बना के इंप्लीमेंट करती है, ये सब क्विनरी सेक्टर का पार्ट है। कुल मिला के देश को चलाने वाले लोग हैं, इकोनॉमी को चलाने वाले लोग हैं। प्राइवेट कॉर्पोरेट सेक्टर भी इसके अंदर आता है जो हाई लेवल के डिसीजन मेकर्स होते हैं। इन्फोसिस में जिनका दो लाख का पैकेज मिलता है वो नहीं आते हैं इसमें, टॉप लेवल के डिसीजन मेकर्स, याद रखिएगा। तो ये हो गया आपका quinary sector. Basically they are considered to be brain behind socio economic performance of an economy. एक इकोनॉमी कितना अच्छा काम करेगी उसके पीछे जो दिमाग होता है वो होता है आपका क्विनरी सेक्टर का। ठीक है भाई, तो ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। फाइनली यहाँ पे बताया गया stages of growth. Stages of growth बहुत सिंपल है, मैंने पहले आपको समझा रखा है। वैसे तो पांच लीनियर स्टेजेस बताई गई किसके द्वारा, डब्ल्यू डब्ल्यू रॉस्टो द्वारा, लेकिन कुल मिला के आप समझिए किसी भी देश की Economy ना एक पैटर्न में चलती है। पैटर्न क्या है कि पहले वो एग्रीकल्चर में आगे बढ़ेगा, फिर इंडस्ट्री में आगे बढ़ेगा, फिर सर्विसेज में। यानी पहले प्राइमरी सेक्टर में आगे बढ़ेगा, फिर सेकेंडरी सेक्टर में आगे बढ़ेगा, फिर टर्शरी सेक्टर में आगे बढ़ेगा। इंडिया और कुछ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस है जिसमें पाकिस्तान, फिलीपींस, थाईलैंड, वियतनाम आते हैं। हम लोग सीधे प्राइमरी सेक्टर से सर्विस सेक्टर में एंट्री मार गए। हम लोग सीधे प्राइमरी सेक्टर से टर्शरी सेक्टर, यानी एग्रीकल्चर से सीधे सर्विस सेक्टर में हमने जंप मारा, हमने प्राइवेट सेक्टर से सीधे टर्शरी सेक्टर में जंप मारा, यानी हमारे सेकेंडरी इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जितनी प्रोग्रेस होनी थी वो नहीं हो पाई। तो वी आर इन एक्सेप्शन। अगर आप चाइना की बात करो, चाइना में पहले एग्रीकल्चर तेजी से बढ़ा, फिर उनकी इंडस्ट्री बहुत तेजी से बढ़ी, फिर उनका सर्विस सेक्टर तेजी से बढ़ा। आज की डेट में चाइना का सर्विस सेक्टर इंडस्ट्री से ज्यादा हो चुका है, लेकिन एक समय पे उनका इंडस्ट्रियल सेक्टर बहुत तेजी से बढ़ा था और उसके बाद सर्विस सेक्टर डेवलप हुआ। इंडिया में इंडस्ट्रियल सेक्टर तेजी से नहीं बढ़ा, हमने सीधे सर्विस सेक्टर में एंट्री मारी। ठीक है, अब ये बात अच्छी बात है या बुरी बात है? देखिए, अच्छी बात तो मैं पूरी तरीके से नहीं बोलूंगा, इसलिए नहीं बोलूंगा क्योंकि अगर हम लोग प्राइमरी सेक्टर से सीधे सर्विस सेक्टर में यानी कि टर्शरी सेक्टर में जंप मार रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमारे इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर में कमी है। ठीक है ना, कहीं ना कहीं हमारी सरकार ने इंडस्ट्री को बढ़ाया नहीं है और कहीं ना कहीं हमारी Economy में अनएम्प्लॉयमेंट है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, सर्विस सेक्टर बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट गिवर है, तो इंडस्ट्रियल और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी उतना ही बड़ा एम्प्लॉयमेंट गिवर है, उसमें भी इतना ही पोटेंशियल है एम्प्लॉयमेंट देने का। तो अगर आपने अपना इंडस्ट्रियल और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर डेवलप नहीं किया है तो कहीं ना कहीं आप कम एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर पाओगे अपनी Economy में। और इस एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करने के लिए अपने इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए आपको अपना इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा करना पड़ेगा। मतलब कहीं ना कहीं सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर में भी कम स्पेंड किया है, ये बात यहां से पता चलती है। ओके, ये जो हमारे यहाँ पे जो ट्रांजिशन देखने को मिला, सीधे प्राइमरी सेक्टर से हम लोग टर्शरी सेक्टर में जंप मार गए, या कह लीजिए सीधे एग्रीकल्चर से हम लोग सर्विस सेक्टर में जंप मार गए, ये नाइनटीन नाइंटीज़ में देखा गया। हुआ ये कि नाइनटीन नाइंटीज़ में, इनफैक्ट 1991 में शुरू हो गया लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। तो एग्रीकल्चर जो सेक्टर हमारा डोमिनेंट था, उसका जो हमको इंडस्ट्री में घुसना था, इंडस्ट्री में ना घुस के हम लोग सीधे सर्विस सेक्टर में घुसे। क्योंकि बाहर के देशों की जो कंपनीज थी उन्होंने इंडस्ट्रीज में तो इंडिया में इन्वेस्ट किया, लेकिन उन्होंने सर्विसेज में इन्वेस्ट करना ज़्यादा अच्छा समझा। हो सकता है कि उनको मार्केट या जो भी ओवरऑल मार्केट फैक्टर्स थे वो सर्विस सेक्टर के लिए ज़्यादा कन्वीनियंट लग रहे थे, इसलिए हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर जिस लेवल पे ग्रो करना चाहिए था नहीं ग्रो कर पाया है। और इसीलिए आज की डेट में बहुत सारे की कैपिटल गुड्स के लिए हम चाइना के ऊपर डिपेंडेंट हैं इंपोर्ट करा के, जो कि बहुत गलत है। This is not a good sign for us. तो ये था आज का एनालिसिस दोस्तों, यहाँ पे मैं चीज़ों को ख़त्म कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं इकोनॉमिक सिस्टम से शुरू करूँगा। I hope आपको ये शुरुआत अच्छी लगी है। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन वीडियोस के बारे में बताएं। अगर आप मुझे मेरी वीडियोस की मार्केटिंग कर दोगे, मुझे कहीं और जाके मार्केटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी बन रही हैं, तो मार्केटिंग करना मजबूरी हो गई है। तो प्लीज़ लोगों के साथ शेयर करके मेरी हेल्प करें। Thank you for watching friends, और अच्छा लगे तो ज्वाइन बटन दबाइएगा। Good bye.